Welcome to Deep Classes. This is me, Kuldeep, your English mentor, and I'm back with another video. In today's video, I am talking about Karwa Chauth sentences. जी हाँ जैसे कि आपको पता है कि करवा चौथ आने वाला है और करवा चौथ से रिलेटेड कौन कौन से सेंटेंसेस हैं, चलिए जल्दी से सीखते हैं और अपनी इंग्लिश को और बेहतर बनाते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। मैंने आज तुम्हारे लिए करवा चौथ का व्रत रखा है। तो इसी चीज को हम इंग्लिश में कैसे बोलेंगे? Today I have observed Karwa Chauth fast for you. आप ऑब्जर्व की जगह केप्ट भी लगा सकते हो। Today I have kept Karwa Chauth fast for you. Next, मुझे अच्छा लगा यह जानकर कि तुमने मेरे लिए करवा चौथ का व्रत रखा है। तो इसे हम इंग्लिश में कैसे बोलेंगे? I am glad to know that you have observed Karwa Chauth fast for me. Next, मैं रात में चांद को देखकर ही अपना व्रत तोड़ूंगी। तो इसे हम इंग्लिश में कैसे बोलेंगे? I will break my fast only after seeing the moon at night. I will break my fast only after seeing the moon at night. Next, मुझे अच्छा लगेगा अगर तुम मेरे साथ करवा चौथ का व्रत रखोगे। तो इसे हम इंग्लिश में कैसे बोलेंगे? I would love it if you also keep Karwa Chauth fast with me. Next, ये मेरा पहला करवा चौथ का व्रत है। तो इसे हम इंग्लिश में कैसे बोलेंगे? ये नवविवाहित दुल्हन के लिए है। तो this is my first Karwa Chauth fast. This is my first Karwa Chauth fast. Next, आज व्रत में मैं एक बूंद पानी भी नहीं पीऊंगी। तो इसे हम इंग्लिश में कैसे बोलेंगे? Today I will not drink even a drop of water during the fast. Today I will not drink even a drop of water during the fast. Next, मुझे करवा चौथ पर सोने का हार चाहिए। ये तो हर दुल्हन की या हर ब्राइड की एक तरह की डिमांड होती है अपने दूल्हे से। I want a gold necklace on Karwa Chauth. I want a gold necklace on Karwa Chauth. Next, आज चांद कितने बजे निकलेगा? तो इसे हम इंग्लिश में कैसे बोलेंगे? What time will the moon rise today? What time will the moon rise today? Next, मैं कब से चाँद निकलने का इंतजार कर रही हूँ, तो इसे हम इंग्लिश में कैसे बोलेंगे? I have been waiting for the moon to rise. I have been waiting for the moon to rise. Next, ये व्रत मैंने अपनी पति की लंबी उम्र के लिए रखा है, तो इसे हम इंग्लिश में कैसे बोलेंगे? I have observed this fast for my husband's long life. Next, अभी बहुत से सेंटेंसेस बाकी हैं। आज सारी सुहागनें मिलकर चाँद की पूजा करेंगी, तो इसे हम इंग्लिश में कैसे बोलेंगे? Today all the married women will worship the moon together. Today all the married women will worship the moon together. Next, मैं Karwa Chauth पर अपनी शादी का जोड़ा पहनूँगी, तो इसे हम इंग्लिश में कैसे बोलेंगे? I will wear my wedding dress on Karwa Chauth. I will wear my wedding dress on Karwa Chauth. Next, office से आते वक्त मेरे लिए गिफ्ट लेकर आना, ये तो हर पत्नी अपने पति से कहती है और फरमाइश करती है, तो इसे हम इंग्लिश में कैसे बोलेंगे? Bring a gift for me when you come from the office. Next, अभी बहुत से सेंटेंसेस हैं। मैं बहुत लकी हूँ कि मुझे तुम्हारे जैसी बीवी मिली या मुझे तुम्हारे जैसा हस्बैंड मिला, तो इसे हम इंग्लिश में कैसे बोलेंगे? I am very lucky that I have got a wife like you. तो अगर आप हस्बैंड बोलना चाहते हैं तो आप बोलोगे I am very lucky that I have got a husband like you. जल्दी करो, पूजा का समय हो गया है, तो इसे हम इंग्लिश में कैसे बोलेंगे? Hurry up, it's time for puja. आज व्रत में तुम कोई काम नहीं करोगी, सिर्फ आराम करोगी, तो इसे हम इंग्लिश में कैसे बोलेंगे? Today during the fast you wouldn't do any work, you will just relax. मैंने हमारी एनिवर्सरी पर तुम्हारे लिए एक सरप्राइज प्लान किया है, या Karwa Chauth पर भी आप बोल सकते हो, तो इसे आप इंग्लिश में कैसे बोलोगे? I have planned a surprise for you on our anniversary, या आप बोल सकते हो ऑन our Karwa Chauth. Next, आँखें बंद करो, तुम्हारे लिए एक सरप्राइज है, तो इसे हम इंग्लिश में कैसे बोलेंगे? Close your eyes, there is a surprise for you. Close your eyes, there is a surprise for you.
नेक्स्ट, ये अब तक का सबसे बेस्ट गिफ्ट है जो तुमने मुझे दिया है। तो इसे आप इंग्लिश में कैसे बोलेंगे? This is the best gift so far you have given me. तो आज की वीडियो में बस इतना ही। Thanks for watching Deep-classes.